घुल नमश्कार स्वा happier आपका प्राइम टीवी पर श्वयता के साथ में आप देख रहे हैं प्रोग्राम शक्सित जैसा कि आए में जानता ही कि हर बार हम एक शक्सित के साथ माजOOD होते हैं एसे हैं अज हमारे साफ एक सकसित माजूद है आज राश्टodorटी पदक से सम्मानित है आज तक की जर्णी कैसी रही है तो सीधे इनी सही बात करेंगे इनकी जर्णी के बारे हुए तो आईए बात करते हैं आजाद हफीजी से नमस्कार सर असर आपका हमारे प्राइम टीवी के शो शक्सित में बहुत बहुत स्वागत है सर हम लोग हर बार अपनी शक्सित में एक शक्सित से उनके जर्णी पर बात करते हैं जो उनका पहले बच्पन का सफर कैसा था फिर उन्होंने प्रेजेंटली उन्होंने क्या किया देन फ्यूचर में क्या क्या तो हम ऐसे ही उनके पूरे सफर बात करते हैं तो सबसे पहले हम में आपका सफर की शुरुवात करते हैं आपके बजबन से कि आपका बजबन काथ था, आपका इसकूलिंग टाइम काथ था तो उस पह आप हमें थोड़ा-सा बताएज कि किस तरीके ऐस्यूलिंग ताइम में यह होता-था कि हम लोग अपने स्कूल टाइम के बाद управ ऐक जो अ क्योंकि मैं पुराने लखनों का बाशिंदा हूं और हम लोग की जो मजाटी होती थी उसमें हमारे ये सिकंदर इज़ी हो गए नबाब शिको आजाद हैं और इन लोगों के साथ की जो हमारे पूरी हमारे जो मजाटी थी तो हम लोगा ये दो होता था उस वक्त की शाम को घु होती थी घुमने आते थे पूरा गुरूप साथ में गुमना पिना ये नहीं था कि हर वक्त पढ़ रहे हैं या टाइम दे रहे हैं उसमें ये जरूरी था कि मजाटी के साथ में गुमने निकलना बाहर पूरा गुरूप जाके गंजी करना दा उधर पूरा साथ और शाम को बैट के सारे लोग बैट के चाय पीना साथ में तो एक वो अब जैसे माहूल है कि बच्चा बंध है यार वक्त वो कंप्यूटर के सामने बैठा वायर स्टडी कर रहा है वो दोर उस वक्त इसम नहीं था हम लोग शाम को घुमने फिने निकलते थे लकनू के आवद की शाम क्या करकूलम एक्टिविटीज पसंद हुआ करती थी जो आपको बहुत इंट्रेस्ट आता थे जिसे खेल खूद में हो गया या म्यूजिक हो गया या सम्धिग तो उसमें आपका क्या खास पसंदीदा रहा है उसमें हमारी जो पसंद थी यह था कि मजार्टी एक दोस्ती जितने गुरूप में लड़के हैं सब साथ में और किसी ऐसा नहीं कि वहां पर पिक्चर में हम लोगो जाके देखें मुवी देखें बस में हम लोग रहता था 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 कि अपना गुरूप जब निकले तो लोग देखें कि देखिए आज-आज बही हो जा रहे हैं उनके अधिक होगी लौक आots हichई नक्रालिय कर सकाभरा क्राइब ते हुआ यह पर कि पुजी समयूरे लोग को कर दो लोगğ लोग देखंए, इनकी मजारटी जा रही हूं है। तो मतलब आपने अपने ग्रूप को बड़ा मैंटेन करके रखा हुआ था कि अपने रूटर बेस्ट लड़के जो साथ के थे उस वक्त हमारे वो भी ऐसे थे कि लोग देखते कि वाई सिकंदर इज्वी हमाएं गुरूप में अबा करते थे जो आज के टाइम में कर्पटन सिकंदर इज्वी के नाम से जाने जाते हैं और शिको नवाब साथ में सरते थे हमारे मसरत जमील हो गएं तो बहुत सारे ऐसे लड़के लोग हैं जिनके नाम याद करूँ हैं तो काफी लोग हैं वो आज के टाइम में उनकी भी कुछ सक्सियत है कामियाब हैं हाँ लेकिन जैसे अपने आज के टाइम में भी जो मैं कर हूँ में रहूं की भी आजाद हैं तो लोग पहचाने कि हाँ यह आजाद हैं वाकिसर यह है कि जिसे आप जिस तरीके से बता रहे हैं आज कल के दोर में जब भी कुछ ऐसा हो तो पैरेंट्स एक पनिश्मेंट रहता है तो आप लोग का ग्रुप है कभी आपकी किसी शरार को लेकि कोई पनिश्मेंट आपके स्कूल कॉलेज या घर से कभी चीज ऐसा कुछ मिला है आपको असल में वाली सहाब तो बड़े मैं बहुत खुल के बताने चाहूं को कि वाली सहाब बड़े खिलाफ रहते तो मैं बहुत देर से गहर लाटता था तो हमारा यह था कि जब आताने रात हैं मगर यह अपना है पैर दो आ रहा था था उधियर प्रता पट हो अज्टी से बात कर्मणे उतारता था फिर अपने खाना मेर्ा था इसा नेँ हूआ कि मैंनेज कर ले था हुए कहीं से भी आता था रात में मगर उनके पार दबाता था उस वाक्त तो नहीं लेकिन आप सुबार डाट पड़ती थी काई आदा था कि दिलिट को वागते हो माकी सेर आपके अब हम केरियर की तरफ ठोड़ा से बढ़ते हैं कि जैसे आपका आपका एजक्वेरान काम्प्लीट ओओ उसके बाद चल्चर अपने इंडिया का पसंद है, मैंने ये महसूस कि जितने आजाद, जितनी फ्रेडम मुझको हिंदुस्तान के अंदर है, मुझको दूसरी जगा पसंद नहीं है, ति मैं वहाँ से वापसाइगा तरह जान करके अपनी हिंदुस्तान में. तो आपने उसके बाद आगे जो कंडियन हो, या इंडिया में आप क्या किया जाएगा? इंडिया में फिर मैं जाओ में लग गया, जाओ में लगने अबाद में, लेकिन कहीं ने कहीं से इतना टाइम जरूर निकालता था, कि एक हमारा सोशल कांटेक्ट मौना रहा है, सोशल कांटेक्ट मौनाने के लिए फिर सबसे अच्छी चीज मुझे देखी है, वो सिविल सब्सक्राइब करने के बाद मैं जो करना चाहता था, वो सारी चीज़ा हमारी नागरी सुरचा सेम्टर में थी हैं, और इसमें सेविल लेफिंस में आने के बाद मैंने बहुत अपना तन-मंध-धन से लोगों की सेवा करी है, जिसको अप्रेशेट किया गया, पसंद किया काम हमारा सिबल डेफेंस का ये रहता था कि जितने भी आपका लाइन अर्डर से मुतालिख जलूस फूलूस निकलते थे और जिते आपका पॉल्यो का काम हो गया आधार कार्ड बनने का हुआ, रेशन कार्ड राधार कार्ड यह जितनी भी आडविस्टेशन के जो वर्क होते थे, वो सिविल डिफेंस को दी आते थे, वो मैं करता था, और उसी में ही मुझको खुशी होती थी सारे काम करने में. आपने जिसे आप पहले बाहर रहे फिर इंडिया में आए देन, पिर अचानक से जो सिविल डिफेंस वाला जो आपका डिसीजन था, वापका सेल था या आपके पैरेंट्स की तरफ से, आपकी घर वालों की तरफ से कुछ यह था गाइड लाई थी, यो गहर वालों ने भी आ समा सेवा का मतलब यह होता है कि किसी हट तक आदमी अपने घर से दूरी थोड़ा डिस्टेंस का हो जाता है. पहले मैं चाहूंगी कि सिविल डिफेंस के बारे में थोड़ा सा एक्स्प्लें करिये क्योंकि काफी लोगों को सिविल डिफेंस के बारे में मालूम नहीं होता ह तो यह है कि पहले सिविल डिफेंस में आपकी जॉब रिस्पॉंसबिल्टीज क्या क्या रहती थी मतलब किस तरीके से आप उस पे काम करते हैं देखिए सिविल डिफेंस मैं बहुत स्टार्ट में बताना चाहूँगा कि इसकी स्थापने उनी सो बासट में भी थी जब इंड करता है उसमें घर के मुख्या ओ घर में कितने सदस हैं उसको पूरियू सक जनकारी उसमिंगारी हुती है तो अभी अगर कहीं बबंबलास होता था था पन्बारी होती था पता चल सकता था कि स्ट्रीज़ बताता था उसके पाड़ो रिकार्ड आता ता इसलिए पूरी अपसरकारी महां हो गया। डीजी, एडीजी, आईजी, डीजी, पूरा एक डिप्ट्री कंट्रोलर और एडीजी। और उसके बाद दूसरा टेक्ज होता है वो हमारा ऑउनर पे हो। हम लोग जो वाडेंस होते हैं वो अनपेड होते हैं। उनको खारी एक आउनर मिलता है, आउनर पे जाब होती है, कि उनका यूटलाइजेशन वहां पहता है, जब कही लाइनर आडेंस में जैसे कहीं जूलूस निकल ले हैं। बहुत बड़ी संख्या में, तो लाडेंस को मेंटेन करने के लिए हमार अवाडेंस, हम लोग बहुत काम आते हैं कि, क्योंकि सारे पॉइंट सारी जगाएं, जितने भी मॉब होते हैं, चल लें उसमें, तो काफी उसमें दोनों का आवाम जनता और पुलिस अडिस्टिक अ सार, इसे एक तान्विल बना रहता है, तो वहां पर उसका जो है यूटलाइजिशन होता है, आवारडेंस का. मांकि सार आपके काउंसलर भी रहे हैं, तो काउंसलर ऐस बींग काउंसलर किस तरीकी काउंसलिंग आपकी रहते हैं? काउंसलर मैं रहा नहीं हूँ, अभी भी एड़ प्रेसिल में हूँ, मैं डीसीपी महिला अपराद आफिस में काउंसलर हूँ, और इसमें हम लोग का यह होता है कि जो भी फैमिली डिस्प्यूट होते हैं, उस पे हम लोग दोनों पच्छों बला काउंसलिंग करवाते हैं, और हम लोग का में किलिदार इसमें यह होता है कि घर तूटने न पाएं, घर उजड़ने न पाएं, उन घरों को हम लोग बसाते हैं और इन ही चाहते हैं कि एक दूसरे से अलग अलग हो जाएं. अचा, सर जैसे आपने भी बोला कि महीला काउंसलर के लिए आपने बात बोला कि घर तूटने न पाएं, घर में जो भी प्रावलम होती है, तो वो सिफ काउंसलिंग के थूँ आप लोग उसको सौट आउट करते हैं, या फिर यह है कि उनके जो घर की परिस्तिती हैं, उनक की जो इसके बाद दोनों पच्छों को बोलते हैं प्रेंग लग जो डोक का लग बाद में ऑस एक बार ने रहूत करते हैं समझने के बाद में फिर उसमें घर को नहीं जाते हैं, लेकिन पूरा फीडबैक लेकर और उनकी प्राबलम आप उस चीज को हम लोग पहले उनका ब्रेनवाश करते हैं और अगर घर में कुछ ऐचे प्रवलम होती ही तो उनके घरवालों को बुलाते हैं, उनको समझाते हैं और 99% यह होता है हम लोगा कि समझावता हो जाए और होते भी हैं आपने जैसे अभी फीडबैक की बात करी तो फीडबैक में आप उनके रिलेटिव और उनके जो नेइबर्स हैं उन सबसे फीडबैक लिया जाता हो उसके लिए आपकी टीम जाती होगी, आप लोग जाते होंगे विजिट करते होंगे देखे, काउंसलर भी वही होते हैं जो समाज के एक सबरांत लोग होते हैं, जान परचान वाले लोग, उनकी अपने छेतर में भी जान परचान होती है, पगड़ होती है, तो ज़रूरी नहीं कि घर तक जाएं पता करें, बहुत से चीज़ें फून पर भी मालुम हो जाती ह किसी के बारे में, और मालुम करने के बाद में पर यह होता है, कि उनको ही बता दिया जाता है, कि देखे, आपके एरिये में यह लोग, अगर दिक्कत आती है तब, ऐसी नौबत आती नहीं है, क्योंकि में जगड़ा तो आपस जो लोग मेरे सामने आई हैं, हैस्बंड को अभी तक कितने केस आप के सॉट आओट हो जगे कितना परसंट रहा है आपके इन केस का, आपने आज तक कितने टाइम्स आप करते हाएं हैं तो… डिपार्टमेंट का है आफिस का काम है यह इस चीज को हमारा यहां पर कैमरे का सामने बोलना मुनासिब भी नहीं है यह सारे फिड़बै तो हमारे आफिस में डीजी पी मैला अपराज से ले सकती है वहां से मालू हो सकता है क्योंकि जो चीज राइटिंग में सामने रखी हो हम बोलेंगे तो लग बग करके और अटकल मनाएंगे वह मुनासिब नहीं है हाँ यह है कि मैक्सिमम हम लोग कर उजड़ने नहीं देते हैं गर बसाते हैं और इसमें हमारी जो डिसीपी महला पर आदें डिप्टी कमिशनर राव पिलीज आइड प्रिजिट तो मैडम जिता चोधरी जी हैं तो उनका बहुत जादा हम लोगों को सपोर्ट रहता है और जो हमारे सामने पार्टी जो बठे होते हैं लोग डिस्प्यूट वाले हजबन वाइफ होगा या साधनर जो भी होगा है तो उसमें यह होता है कि एक बहुत बड़ी हम लोग के साथ एक ता कि यह सब चीज़े होती हैं इसमें काफी हमारा जो कॉपरेट रहता है वो कॉपरेट हमको मैडम डिसीपी से मिलता है आफिस वाले हुसे मिलता है और बाकि हम लोग अपने असाफ से अपनी सलाहिया से अपने मों से क्या आगा हूँ अपने अपनी सलाहिया से और अपने कि में एक बहुत अच्छा काविले तारीफ एक यह जॉब प्रॉफाइल है बाकी सर यह है कि आपके आस्तकिलाब में सबसे ज्यादा मतलब ऐसा कौन सा कॉम्प्लिकेटिड केस रहा जो सौर्ट कर्णमी में बहुत दिक्कत रही जिसमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुआ ह उसमें एक दो का हम नाम क्या बता है उसमें काफी केसे रहें कोई ऐसा कोई केस आप शेयर करिए मतलब जिसमें ऐसा बहुत ज्यादा रहा हो कि बहुत दिक्कत रहा हो और काफी मशक्कत के बाद उसको सौर्ट किया गया हूँ जो केस आया ओफिस में जो आप्लिकेशन दी जिसके फाइल खुली तो वो कॉंपलिकेटर तो होता ही है उसमें जब डिस्पीट हुआ तब ही जे लोग दोनों घर के वहां निकलें हाँ मैक्जमम केस निपते हैं इनका समझावता हुआ यह है कि आपको एक राश्पती पदक से समानित भी किया था उसके बारे में आप थोड़ा से डिटेल बताइए कि राश्पती पदक से समानित किया गया था उसके बारे में आपको लाइन अडर्स ज्यादा तर पुराने लखनों में पहले अब तो लागा शुकर है को ऐसे बात नहीं लखनों हमारा बहुत सही चला है कभी दंगे फसाद होते थे पुराने लखनों में जादा तो उस दावरान जो भी जुलूस निकलते थे या जो भी डिस्प्यूट होते थे जो भी तो उसको हम लोग मैनेज करते थे और आवाम और पुलिस डिस्टिक अड्मिस्रेशन के बीच हम लोग एक नुमानदा के हिसाब से जो मैनेज करते थे वो सारी च ता उसमें I'm not a single person, एक टीम वर्क है ही हमारे पूरी टीम इसमें लेके रहती थी हमारी, बहुत वाड़न्स होते हैं इसमें, सारे लोगों की महनत इसमें होती है, हाँ, इतना जरूर है कि जाहर बात है कि टीम में देखे जो प्राइज मिलता है, वो कैप्टन को मिलता है, तो क जादा अपना करदार अदा किया जादा जादा जूलों, ऐसे मौकों को पर तो वो चुन लिया जाता है, और उसमें यह नहीं कि सभी को मिलता हो, उसमें बहुत ही लिमिटेड लोगों को यह राश्पती बदक मिला है, यह मिलता है प्रेसिटेंट अफिस से, क्योंकि हमारा जो सीविल एफिस इपार्टमेंट है, सीविल इफिन शाहसन से जाता है, यूपी गवर्ण्ट, यूपी गवर्ण्ट, सेंट्रल गवर्ण्ट, फिर वहां से प्रेसिटेंट आफिस, पिर वहां से तब गाई यह वार्ट मिलता है लोगों. तो सार उस टाइम का एक्स्परि यह जो सेवा करी, तो उपर वाले ने हमको यह जो पुरुसकार दिया है, तो कम से कम यह तो रहेगा लाइफ में, कुछ मिला मुझको सिविल डेफेंस से, बहुत अच्छी आर्गोनेजेशन है, और मैं इसकी तारीफ करता हूँ, इसके हलावा हमारी कई और मैं चीजों से जो सिशेशन, उसका मैं नेशनल जनल सिग्रेटी हूँ, इसी तरह से अखिल बारतीः यादियोवकता إ्स सिशेशन, उसका मैं सरपरस्त का सेक्टियाभ सर परस्त हूँ, तो इस करहा से कई जगाओं से जोड़ा हूँ मैं, और अपना जो अनूबावा है, उसनों सही है कि आद आपसर ज red आ değişांृ मैं सप्वान को लिगए कि यहां उपन में वीघे मसल होगा जेवता है ,कि तरह सविश्च बीचैन कीजिव ही आफिटा है ,कि आपके जान वंगा तरौ सव खित आफ़ पाँ दिए लिस नाफ हो आफुझा हो डीया है ? दो बाहर करना है च Grüस को बाहर करता हूं तो अपने घर का सुझाना है तो आपका फैमिली का सपोर्छ रहता हो ढमा क्योंकि this case यह उसमें यहीकर कभी कभी एसा होता कि आप कभी कुछ case कर रहे हैं और व आप पर नहीं हो कि अब भी कुछ हुआ है आपके साथ में? हाँ, जब कुछ चीजे ऐसी होती हैं, कि जिसमें घरवालों के भी सपोर्ट लेना पड़ती है, घरवालों से भी बात होती है, तो उसमें एक सही एड़वाइज मिल जाती है कि करसे क्या जाए, क्योंकि जाहिर बात है, जो एक वाइफ की जो नजरिया है, तो मैं तो एक शोहर हूँ, हस्बंड के हिसाब से जो भी सोचूंगा, लकिन कुछ कमियां जो रहा है जाएंगी, जो वाइफ है, किसी और की जो भी वाइफ है, तो एक उपिनियन, उनका ख्यालात गर बे उसको शेयर कर लेता हूँ, मालूम हजाता है कि हाँ, अगर ऐसा केस चल ला है, तो उसमें एक किसी की भी अगर वाइफ हो तो उसकी अपनी, उसको सोचने का नजरिया क्या है, उसको सुचने का अठाएं क्या है, या उसमें क्या होना चाहिए, वो गर से शेयर करता हूँ. अगर आप उसमें भी नहीं रहते हैं तो बाजी जिस तरह से जंदेगी चल लगी है यह चलती रहेगी जिन कामों में हूँ आगे भी करता रहूंगा बाज आखिर में चाहेंगे सर आप हमारे प्राइम टीबी के वियोज को एक मेसेज तें बड़ा अच्छा लगा मुझको यहाँ पर आके तो मेरी यह घुजारिश है जो लोग इस वक्त देख रहे हैं प्राइम टीबी के देखने वालों के लिए एक मैं यह दर्ख्वास के लिए इसको या हमाई उजारिश समझ लिए कि आप इस टीवी के मादेहम से मैं यह काना एक मैसेज देना चाहूंगा कि यह जतने भी चीज़े हैं लाइन आर्डर से मतालिख जैसे कि कंसिलिंग बताया आफिस में आते हैं लोग या जतने भी कोई भी काम अगा लाइन आर्डर से मतालिख हम लोग करते हैं तो मैं तो यही कहूंगा कि उपर वाला ना करे कभी ऐसे जुरुवत पढ़े कि आपको हमाय पास आना पढ़े और बेतर तो यही है कि जो भी ऐसे कुछ होता है वो बहुत ही शांती के साथ अपने घर में ही उसका समधान कर लें उस चीज को घर में ही निप डालें जादा बेतर है ऐसा ना हो कि आपको हमाय पास आना पढ़े और इसकी जुरुवत पढ़े कि हम किस तरह से हम लोग उसमें इन्वाल हूं सर बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो में आने के शुक्रिया आपका आप लोग ने मुझे को पुलाया तो आज के प्राइम टीवी के शो शक्सित में हमने बात की आजाद हफीज जी से जो राश्पती पदक से सम्माने थे उन्होंने बखुबी आज तक उनके अपने सफर के बारे में हमसे चर्चा की और बहुत ही अच्छा लगा आज उनकी चर्चा सुनके उनकी बातचीत सु झाल